धलते सुरज की पुकार पर रात के अंधेरे से लड़ते दीपक की रोशनी का नाम है जनक प्रकती और मनुष्य के रिष्टे नातों की भूली विस्री गूंज की जनकार हैं जनकदीरी जनक पल्टा मिगिलिगन अक्षय उर्जा के लिए समर पे उन प्रयासों की चलती फिरती किताब हैं जिसके पन्नों का एक एक अक्षर भावी पीड़ी को सुझलाम सुफलाम बसुधरा यानि हरी भरी धरती सोपने का बचन देता है यहां पर यह हमारा छोटा सा एक बायो डाइवर्स्टी फार्म है जो की औरगैनिक है, केमिकल फ्री है और सेल्फ सस्टेनिमल है साउरूर्जा, पवनूर्जा और अपसिस्ट प्रवधन के सैटी कुपायों को हजारों हातों ने सीख कर अपनाया है दीदी के कारण मोटिवेशन मिलता है आगे बढ़ने की शमता हम लोगों में आईये और यह जो कर रहा हूं में, और अर्गनिक फार्म पूरा, तो इसमें शुरुआत में लोग हसते थे, पागल बोलते थे, बोलते थे ये कोई खेती होती है, क्या अब गहां सूगरी है जादा, पर दीदी हमेशा उस चीज को हटा के हमको पॉजिटिविटी देती आई, और इस में अभी गाउ में सोलर टी स्टॉल भी शुरू हुआ है, लोग प्लास्टिक भी अवाइट कर रहे हैं लोग, दीदी से सीख तो सबसे बड़ी है ही मिलती है, कोई भी चीज से डरना नहीं, क्योंकि दीदी ने जो अपना जीवन जिया है, जो पूरा उनने काम किया है, वो हम जिन्दगी से अलहदा जनक पल्टा मिगिलिगन ने नारी के उस तेज से ग्रामिर्ट जीवन में उजियारा किया है, जिसे हम शक्ति के रूप में देखते हैं और बिजली के रूप में पुकारते हैं यह है मेरा हीट रिटेनर बास्केट, जो एनरजी सेविंग है, जिसमें हम लोग दोपहर का बना हुआ खाना, शाम तक खा सकते हैं, शाम को सूर्य अस्त तक खाना बन जाता है, वो इसमें रख देते हैं, इस बास्केट में केवल यहां पर अंदर रूई लगी हुई है, अ जनकदीदी की आंतरिक शक्ती ने पर्यावरण संतुलन को पीछे धकेला है, घटे प्राकरतिक संसाधनों के बीच, सतत धार्णिय विकास की पता का थामे, जनकपल्टा मिगिलिगन ने स्वामी विवेका नंद के उन शब्दों को चरितार्थ किया है, जिसमें उन्होंने क पांच सो पुर्षों के साथ भारत विजे को पचास साल लग सकते हैं, पर कई महिलाओं के साथ कुछ सप्ता से अधिक नहीं करें,wir किरे विए कास फेला लग स्वाजास करकुछ टूप पह थांद भेड़ सा उलाएंग, जिसमें कुछ सकते हैं